Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है India is Bharat पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और एक दमदार वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे pakistan के मशहूर पत्रकार Muzaffar Chaudhary को, जिनकी स्पेशल गेस्ट होंगी भारत की बेटी और हिंदुस्तानी शेरनी नाज़िया इलाही खान जी, जो कि अपने दमदार और बेबाक अंदाज के लिए जानी जाती हैं। और वो सिर्फ न एक्सपोज करेगी pakistan को, बल्कि भारत में रह रहे ये जो शांतिदूत और कट्टरपंथी हैं, जिन्होंने भारत में रह के काफी ज्यादा आतंक मचाया हुआ है, आज इन्हें भी एक्सपोज करेंगे। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो इसे अंत तक देखें, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपकी लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।
जिस दिन असदुद्दीन ओवैसी का कॉलर मेरे हाथ में होगा, उस दिन असदुद्दीन ओवैसी के घर के बाकी लोगों को हिजाब पहन करके ही pakistan बॉर्डर क्रॉस करना पड़ेगा। और वो दिन दूर नहीं है, वो दिन दूर नहीं है, क्योंकि असदुद्दीन ओवैसी को चार जून के बाद से असदुद्दीन ओवैसी को वक्फ बोर्ड की प्रॉपर्टी जो उसने हड़पी है वो पूरा बयान देना पड़ेगा, वो पूरा पूरा डेटा देना पड़ेगा। क्योंकि हैदराबाद की सरजमीन से बैठ करके असदुद्दीन ओवैसी को मैंने चेतावनी दी थी कि डेटा तुम दो, जब तुम जब तुम्हारी पार्टी का सात एम एल ए यहाँ पर है और तुम सांसद हो, तुम्हारे बाप दादा से तुम लोग सांसद हो, तुम लोग एम पी हो बने हुए, तो ये वक्फ बोर्ड की प्रॉपर्टी हड़प कौन रहा है? वक्फ बोर्ड की प्रॉपर्टी पर ना भाई इंस्टीट्यूट बन रहा है, ना यूनिवर्सिटी बन रहा है, ना बच्चियों के लिए कोई शिक्षा का जगह बन रहा है, ना ना कब्रिस्तान कब्रिस्तान पर भी तुम लोग मल्टी स्टोरेड बिल्डिंग बनवा रहे हो, अपार्टमेंट्स बनवा रहे हो, तुम लोग शॉपिंग मॉल बनवा रहे हो कब्रिस्तान के ऊपर, कब्रिस्तान की जगह को लूट करके। तो इसका डेटा दो। दूसरा डेटा दो कि हिजाब पहनाने के लिए तो बड़ा पजामा का नाड़ा टाइट करके और शेरवानी पहन करके टुंग टुंग करके दोनों बड़े बड़े और छोटे ओवैसी चले आते हैं। डेटा देना पड़ेगा कि हैदराबाद से कितनी बेटियां जज बनी, कितनी बेटियां पुलिस बनी, कितनी बेटियां आई ए एस बनी, कितनी बेटियां I P S बनी, कितनी बेटियां मजिस्ट्रेट बनी, कितनी बेटियां टीचर बनी, कितनी बेटियां वकील बनी, कितनी बेटियां प्रोफेसर बनी, कितनी बेटियां पढ़ लिख करके ग्रेजुएट होने के बाद शादी की है, ये भी डेटा दो। तीसरा मेरा सवाल है कि कितने लड़कों को तुमने बैरिस्टर बनाया, क्योंकि तुम तो विदेश से बैरिस्टर बन करके आए हो, तो तुमने अपने अपने कन्विंसिंग पावर से मुसलमान के कितने हैदराबाद के लड़कों को तुमने बैरिस्टर बनाया, इसका भी डेटा तुमको देना पड़ेगा। और मुसलमान लड़के आर्मी में क्यों नहीं जाते हैं, आर्मी क्यों नहीं ज्वाइन करते हैं?
हर वक्त हिजाब पहनो, नकाब पहनो, बुर्का पहनो, अबाया पहनो, औरत औरत को गंदी गंदी गालियां देने में बड़ा मजा आता है। आर्मी ऑफिसर का ही नहीं बनता है मुसलमान लड़का। देश के लिए छाती में गोली खाने में शर्म आती है। देश देश की
इसकी क्या वजह है वैसे, क्यों नहीं क्यों नहीं भर्ती हो रहे?
देश की सेना बनने की हिम्मत नहीं है। ये इतने बड़े हिजड़े हैं ये मुसलमान लफंदर लौंडे कि ये देश की सेना बनने की हिम्मत नहीं है। ये अपनी मर्दानगी झाड़ते हैं औरतों को गालियां दे दे करके, औरतों को हिजाब पहना पहना कर। अब आप बताइए कि अगर मैं ओवैसी को बोलूं कि भैया तू बिना मूंछ के दाढ़ी मत रख, तू अड़तालीस डिग्री में शेरवानी मत पहन, या मैं मुस्लिम एरिया में जाकर के बोलूं ए चचा लुंगी मत पहना करो, बड़ा खराब लगता है, तो कितना बुरा लग जाएगा मर्दों को। तो उसी तरीके से हिजाब जो लड़कियां पहनना चाहती हैं वो पहने, जो नहीं पहनना चाहती हैं ना पहने। आप होते कौन है हिजाब पहनाने वाले हमें? और अभी जो हिजाब पर जो गेम ब्लेम गेम जो चला रहा है ओवैसी, क्योंकि उसको पता है कि इस बार उसका भांडा फूट चुका है जो चालीस साल से कोई नहीं फोड़ पाया था। जो चालीस साल से वक्फ बोर्ड का लैंड माफिया का कारोबार, वो जाली धंधा चला रहा था, हलाल सर्टिफिकेशन का जाली धंधा चला रहा था, बोगस वोटर्स का जाली धंधा चला रहा था, घुसपैठिया को घुसा घुसा करके उसके दो नेता, आज भी ओवैसी के दो नेता जेल की हिरासत में हैं, क्योंकि वो घुसपैठियों को I D बांटा करता था। तो ये सारे चिट्ठे खुलने की वजह से असदुद्दीन ओवैसी बहुत परेशान हो गया है और परेशान होने के बाद अब वो इस्लाम का सहारा लेकर के अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहा है। पर भैया बात ऐसी है कि हम लोग बड़े रॉ किस्म के, हम लोग बड़े रॉ किस्म के, हम तो सीधा बोलते हैं कि देश संविधान से चलेगा, इस्लाम से तो नहीं चलेगा। और इस्लाम इस्लाम से जिसको चलना है, भारत में रहने वाले जिस सदस्य को इस्लाम से चलना है वो टिकट टू pakistan कर ले, कोई दिक्कत नहीं है हमें।
और pakistan में कौन सा इस्लाम पे चल रहा है?
अच्छा है,
pakistan कौन सा इस्लाम पे चल रहा है?
जाने के बाद पता चलेगा, जाने के बाद पता चलेगा, फिर दो, हम दोनों बैठ करके मजाक उसका वहां भी उड़ाएंगे। <laughs>
<laughs> pakistan पे जो हालात हैं वो तो ना तो आपको पता है कि रूल ऑफ लॉ है, ना जमहूरियत है, और ना ही नाम तो है कि इस्लामी जमहूरिया pakistan, ना इस्लाम है और ना ही जमहूरियत है, दोनों चीज़ें ही नहीं यहाँ पर। तो ये जो जिन खुश फहमी का शिकार हैं वहाँ पर जो मुसलमान हैं, तो उनकी खुशफहमी बहुत जल्द दूर हो जाएगी अगर एक हफ्ता भी यहाँ पर आकर रह जाएंगे। तो आपकी बात सही है, जब ये यहाँ पर विजिट करेंगे।
मैं तो मैं तो मुजफ्फर भाई चाहती हूँ कि आप लोग एक मुहिम छेड़िए, एक मुहिम छेड़ करके कहिए कि भारत में जितने भी डरे सहमे कुचले मुसलमान हैं उनको उनको आप लोग सिटीजनशिप दीजिए और pakistan बुला लीजिए। देखिए देखे तो जरा कि कितने जाते हैं, जरा देख तो।
जैसे भारत ने सी ए ए का कानून निकाला है हिंदुओं के लिए, हम पाकिस्तानी निकाले मुसलमानों के लिए कि आ जाओ भाई, इधर आओ आपको यहाँ।
हाँ बस अब जो सिसक रहे हैं, जो डरे हुए हैं, जो सहमे हुए हैं, जो बहुत पर, पर, कुचले हुए हैं, उनको तो pakistan जाना चाहिए था, उठ उठ करके जाना चाहिए था। तो मुझे ऐसा लगता है कि आप लोग सी ए ए निकालिए, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट बिल निकालिए और भारत से दबे कुचले सहमे हुए मुसलमानों को वहां पर बुलाइए। मैं एकदम यहाँ से एकदम अच्छे से रुखसत करूंगी, आप लोग वहां से उन लोगों को रिसीव कर लीजिएगा।
नाज़िया जी, जब हमारी पर्सनल गपशप होती है, कल भी हो रही थी इस तरीके से, जब भी हम इकट्ठे होते हैं तो बात यही होती है कि अगर आज भारत बॉर्डर खोल देना तो आधा pakistan खाली हो जाएगा। यहाँ के जो मुसलमान, वो आप कह रहे हैं ना कि वहाँ के मुसलमान इधर आए, यहाँ के मुसलमान आपके पास आना चाहते हैं। वो कहते हैं कि जी यहाँ हमें इजाज़त मिले तो हम भारत में आ जाएं। जिस तरीके से वहाँ पर हर चीज़ स्मूथली चल रही है, तो ये कहते हैं ना, दूर दूर जो ढोल बजते हैं ना वो बहुत सुहाने लगते हैं, बहुत उनकी आवाज़ अच्छी लगती है। जब ढोल बजाने वाले के बिल्कुल आप पास चले जाएंगे तो फिर आपके कान फटना शुरू हो जाते हैं। तो इससे ज़्यादा मैं आपको पता कह नहीं सकता।
देखिए मुजफ्फर भाई, मुसलमान कहाँ बदनाम नहीं। अभी देखिए ना, यू के में क्रैकडाउन हो, हो गया इस्लामिस्ट के ऊपर। ऋषि सोनक साहब तो एकदम डिपोर्ट करने में एकदम पूरी पूरा फ्लाइट तैयार करके रखे हुए हैं और वो तो जून से स्टार्ट भी कर रहे हैं। जून एंड में पहली फ्लाइट डिपोर्ट हो रही है और निकाल निकाल करके फेंका जा रहा है। ब्रिटेन में वही हो रहा है, डच में वही हो रहा है, इटली में वही हो रहा है, यहाँ तक के अरब में अरब अरब में जो मुसलमान ही मुसलमान है वो भी पाकिस्तानी मुसलमानों को निकाल करके फेंक रहा है,
बिल्कुल ऐसे ही।
वो भी पाकिस्तानी मुसलमानों को निकाल करके फेंक रहा है। तो देखिए भारत के मुसलमान और pakistan के मुसलमानों की मानसिकता बिल्कुल एक जैसी है, घिनौनी, गंदी, अश्लील, बेहुदा, बदतमीज, और जुबान से तो इतना बदतमीज है, इतना बदतमीज है कि अगर सही से आ, कोई कोई शरीफ आदमी अगर बात करने के लिए जाएगा ना तो वो दो सेकंड में समझ जाएगा कि ये मुसलमानों से बात करना ठीक नहीं है। इतनी बदतमीज जुबान है इन लोगों की, बहुत ही नीच और गिरे हुए होते हैं। आप शिक्षा में बोलिए कभी नहीं आगे बढ़ेगा, कोई क्रिएटिविटी में बोलिए कभी नहीं आगे बढ़ेगा, एडुकेशन में बोलिए कभी नहीं आगे बढ़ेगा, साइंस में बोलिए कभी नहीं आगे बढ़ेगा, कल्चर में बोलिए कभी नहीं आगे बढ़ेगा। लेकिन जैसे ही गाली देने की बात आएगी भाई साहब
वहां पर नंबर वन, नंबर वन
सबको फेल, नंबर वन।
सब फेल हो जाएगा, पूरी दुनिया फेल हो जाएगी मुसलमान, pakistan के मुसलमान और Bharat के मुसलमान लफंदरों के सामने। गाली देने का अगर कंपटीशन कराया जाए तो मुझे ऐसा लगता है कि पाकिस्तानी मुसल, मुसलमान भी फेल हो जाएगा Bharat के मुसलमानों से, गाली देने का अगर कंपटीशन करा दिया जाए तो।
अच्छा।
इस एक मामले में मेरे Bharat के मुसलमान लौंडे आपके pakistan अश्लील लौंडों से ज्यादा बेहतर है, ज्यादा तेज है। गाली तो ऐसी ऐसी इन्वेंट करके रखे हैं जो समझना पड़ता है कि इसका मतलब क्या हुआ।
हम्म।
बाद में जब समझ में आता है, अल्लाह तौबा लाहौल वला कुव्वत अस्तगफिरुल्लाह, इतनी गंदी गाली दे डाला।
हम्म।
आप मेरे ट्विटर पर जाइएगा, हाजी फलाना, हाजी धमाका, और नीचे क्या लिख रहा है, माँ बहन की गाली।
अजीब लोग हैं ये, इनको शर्म नहीं आती कि ये क्या कह रहे हैं और किसको कह रहे हैं, अपनी बहन को ही गाली देना।
मुसलमान वो है जो हर अश्लीलता का नंगा नाच करना बहुत पसंद करता है, पर उसको सुनना पसंद कभी नहीं करता है।
दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह नाज़िया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक अंदाज आपको काफी पसंद आया होगा और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा, जहां पे नाज़िया खान जी ने न सिर्फ pakistan को बल्कि शांति दूतों से लेकर कट्टरपंथियों को सबको बुरी तरह से एक्सपोज किया। और आपने देखा बीइंग अ मुस्लिम वुमन उनके लिए कितना मुश्किल होता है, रोज उन पे हमले होते हैं, जुबानी हमले भी और फिजिकल हमले भी उन पे होते हैं, उनको झेलती हैं, पर फिर भी वो आगे बढ़ रही हैं, तो इसलिए हमें उनका साथ जरूर देना चाहिए। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको काफी पसंद आएगी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय Bharat.